नमिश्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सब लोगों का ऐस्टो तक चैनल में मैं हूँ पृतिका मजूंदार आज हम बात करेंगे चट मंगनी पट शादी के लिए अजमाई ये टोटके आज वो सारे टोटके मैं बताऊंगी जो लोग चाते है फटाफट मंगनी तैह उनी के लिए ये उपाय मैं बताऊंगी हर माईनी के दो पक्षों होते हैं जैसे कि एक होता है किष्ण प्रक्ष दूसरा होता है शुक्लपक्ष तो शुक्लपक्ष के पहले सोमबार को आपको भगवान शिप का ब्रत रखना चाहिए साथी कन्या की विभा की चर्चा करने से चर्चा करते करने उसके घर के लोग जब भी किसी के यहां जाते तो कन्या खुले बाल से लाल बस्रो धारन कर हसते हुए उनकी कोई मिस्टन खिला कर विधा करे मतब कोई भी आपके घर आई है कन्या की रिस्ता लेकर तो उस समय आपको क्या करना चाहिए जब रिस्ता लेके आई है उन लोगों को जैसे आपको खाती दाड़ी करना है उसके बाद जाने से जो पहले जो कन्या है उनको आप लाल रंग का साड़ी पहना के सामने लाए और जो लोग जब वीदाय होती है जब आपके घर से प्रस्थान करते है उस सिर पहले कन्या के सब को मिस्टन का सेवन करा करीड बहार भेचेगा इससे आपका चट मंगनी पर शादी हो जाएगा और बिभा की चर्चा भी सफल होंगे मतलब आपके समझ लेजिए आप लेटके वाले लेटकी वाले के घर आए है और बिभा की चर्चा किया है और लेटकी जाने से पहले उनको मिस्टरन खिला के विदाय करते है अपने घर से तो वो विभाव वो रिस्ता सफल होने वाले हैं इसके लावा एक कुपाई आपको और बताऊंगी कन्या की विभाव की चाचा करने उसके घर पर लोग जब आते हैं मंत्रोदारा भी कन्या विभाव का बाधा दूर कर सकते हैं जैसे कि मंत्रो है ओम कतायनी महामाई महायोगिन नथी शरी नंदोगोपश्योते देभी पती में कुरूते नमहा इस मंत्रों से ना केबल विभावावादा दूर होती है बलकि इच्छित बढ़ की प्राप्ति भी होती है तो ये मंत्रों एक बार मैं और रिपीट कर देती ये मंत्रों ऐसा है ओम कतायनी महामाई महायोगिन नथी शरी नंदोगोपश्योते देभी पती में कुरूते नमहा इस मंत्रों को आपको कहना है इससे रोज सुबे उठके कन्या जो है या फिर बढ़ जो है या फिर लेर्का या लेर्की की शादी नहीं होता उनके लिए ये मंत्रों है पुद्धाने के बाद स्वच्छो कपड़े पैंके अपने घर की मंदिर में बैट कर ये मंत्रों को चपना चाहिए उनका तयनी महामाय महात योगिन्नो थिशरी नंदो गोपुष्युते देवी पुर्ती में कुरू कुरूते नमाहा इस मंद्रों को बोलकर मंदिर में धूप दीप चला के पुजा करना है बिभा के लिए सोमबार को एक किलो दो सो ग्राम चनी की डालिया सवा लीटर कच्चे दूद का दान करना चाहिए ये प्रेयुक तब तक करते रहना चाहिए जब तक बिभा ना हो जाए और साथ ही एक उपाय आपको और बताऊंगी ये उपाय लर्कों के लिए कारगर है जो लर्का है जिसका शादी नहीं हो रही है काफी उमर हो चुके है या अफी शादी में कुछ ना कुछ बाधाय आते जा रहे है उनके लिए है मंगलबार के दिन हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान ची की पूजा करना चाहिए और उनके माथे से थोड़ा सा सिंदु ले जाकर भगवान राम और देवी सीता के चर्णों में अरपित करते हुए शिक्र बिभा की प्राथना करना चाहिए 21 मंगलबार ये उपाय करना चाहिए 21 मंगलबार तक इस उपाय को करने से बिभा में आने वाली अर्चने दूर हो जाते है तो आपको मंगलबार की दिन हनुमान जी की सिंदूर लेके भगवान राम और सीता महिया की चर्णों में लगा आना चाहिए 21 मंगलबार करने से बिभा में आने वाली अर्चने सारे समाप्त हो जाएगा एक उपाय आपको और बताओंगी मैं सोंबार के दिन एक किलो 200 ग्राम चने की दाल और सवाल इता दूद किसी भी जरुरत मंदों को दान करे और इस उपाय तब तक करना चाहिए जब तक कि आप बिभा तर नहीं हो जाता है और इस उपाय से लड़का और लड़की दोनों के लिए भी अच्छा होता है दोनों की बिभा में आने वाली अर्चने वो समाप्त हो जाती है जीज़ी करना की बिभा में बाधा आ रहे है वो एक असान सा उपाय कर सकते है किसी भी पुनिमा की कि थी के दिन कोई भी दिन जिस दिन पुनिमा हो उस दिन बटब्रिक्ष की पुजा उनको करना चाहिए पुजा के बाद शिक्र विभा की कामना करना चाहिए पुनिमा के दिन बटब्रिक्ष का पुजा करने से विधान से पुजा करने से उनकी पुजा के बाद शिक्र विभ एक रमा भी करना चाहिए इससे क्या होता है विभा में आने वाली जो परिशानी बाता है वो दूर हो जाता है इसके लाबा एक उपाय और बताऊंगी मैं प्रतिदिन प्रातो का इस्दान करके मादुर्गा के तस्बीर या मुर्थी की लाल फूल से पूजा करना चाहिए इस दुर्गो संसार सागरस्त कुलो तबाम इस मंत्रो को कम से कम पाँच मला चपना चाहिए ये मंत्रो एक बार और बता देती हो पत्नी मनोरामा तेही मनो प्रित्तानु शारिनिम तारिनी दुर्गो संसार सागरस्त कुलो तबाम इस मंत्रो को कम से कम पाँच मला चाहिए नहाने के बाद इस उपाई से शिक्र विभा भी समापत हो जाता है मत्रब विभा शिक्र से शिक्र आपका विभा संपर्ण हो जाएगा जिवन साथी के साथ अब मधूर संबंध बना सकते हैं इस मंत्रो से जदी व्यक्ति को शिक्र विभा की कामना है उन्हें गुरुबार को गाय को दो आटे की पीरे पर थोड़ी हल्दी लगा के खिला देना चाहिए इसके साथ ही थोड़ा सा गुर वो चने की डाल भीगी हुई चने की डाल जो है आटे की पेरे के अंदर रखके गाय को खिला देना चाहिए इससे भी तुरंट जो है वीभा में आने वाली जो परिशानी है वो खतम हो जाता है हर गुरुबार इसको यह उपाय करना है आखरी उपाय मैं बताऊंगी आपको अगर किसी का वीभा कुंडली के मांगली योग के कारण नहीं हो रहा है वो नहीं हो पा रहा है तो ऐसे व्यक्ति को मंगलवार के दीन चंडिका सोत्रों का पाठ मंगलवार के दीन शनिवार के दीन सुन्दरकांट का पाठ करना चाहिए इससे भी विभाव के मार की बाधाव में कमी होती है इससे भी विभाव की मार की जो बाधा है उससे धीरे धीरे करके समाब तो होती है जो भी परिशानिया विभाव में आने वाली परिशानिया समाब तो होती है चलिए यह तापने जान लिया कैसे कैसे परिशानिया अगर विभाव में आए तो आपको क्या क्या उपाई करने परिशानी दूर हो जाएगा चलिए आज तो अपनी जान लिया इतना ही फिर आप लोगो कि सामने में दुबारा हाजिर हो जाओंगे कुछ न कुछ पूजा पार साधना और तोट के लेके जब तक मुझे जासा दीचियो सब्सक्राइब कीजिए आस्टो तक चैनल को नमशका प्रिचल के लिए आसमा जब आसमा ही बूजा आसमाट्स कुछ लेखी जाता हुएफएब के लिए